प्रेज हालेलुया विनिसल प्रोग्राम में मैं आपकी खादमा मिस्स अन्वर फजल आपको बहुत बहुत सलाम और बहुत बहुत प्यार यकीन आप आज देख रहे हैं कितना खुबसूरत हमारा स्टूडियो लग रहा है और ये ऐसा खुबसूरत दिन है कि इसमें हम ना के सिर्फ अपने स्टूडियो को बलके घरों को और अपने जो है हर चीज को सजाते हैं क् कि जिसकी सालगिरा होती है उसकी सेलिबरेशन हम कर रहे होते हैं तो हम बहुत सी चीजों को सजाते हैं और डेकुरेशन करते हैं वो हमारा यसुमसी है जिसकी सालगिरा है और इस सीजन में मैं आपको खुशामदीद कहती हूं वेलकम कहती हूं कि इस सीजन में आप इस सीजन क enjoy भी करें और अपनों को जो है उनको याद करें और उन कि तरफ से और इसाथ पास्टर करिस्ट की तरफ से Happy Christmas तो वह आपको आप बहुत शौक से देखते हैं आईजिक टीवी पे और इस तरह से आप आईजिक टीवी से प्यार करते हैं खुदा के खादम पास्टर अन्वर से प्यार करते हैं खुदा के खादमों से प्यार करते हैं ते थैंक यू वेरी मच्च आपकी इस प्यार के लिए आपकी सारी मह क्वाब्बद के लिए तो आपकोपता हमारे पास बड़े खुबस्रदान ुभर के मुल्कों से भी आते हैं आज भी हमारे पास जो खादमीन आज उनको खुशाम दीद कहेंगे इस तरफ मेरे बैठे हैं पास्टर अजीम डेविट साब आपको खुशाम दीद कहते हैं वेल्कम कहते हैं इस प्रोग्राम में भी और आज न्यू सीजन है तो आपको खुशाम दीद कहते हैं प्रेज हालेलुया और पास्टर असलम साब आपको भी खुशाम दीद कहते हैं विनिंग स्टोर प्रोग्राम में और आपको वेल्कम कहते हैं और मेरे इस सब बैठे हैं पास्टर आसिफ आपको भी हम में खुशाम दीद कहते हूं और वेल्कम कहते हूं और मुबश्र अद्न में केक कटिनि कर रहे हैं अलाकि मैं पिस् капction को बिता कें हम पाकिस्तान में हम जहां पर भी जाते हैं हम केक कटिन करते हैं और बहुत जादा इसको मिनाया जाता है औरर मैं शुक्र गुजारी करती हूं कि खुडा ने हमें वक्त दिया दो छजार उनैस का साल दिया ताके हम उसकी शुक्र गुजारी करें, हम दोसना करें और खुदावंद क्या सारा इज़त और जलाल हम खुदा को दें ताके उसने 2019 में हमें संभाले रखा आने वले सालों में भी खुदावंद आइजिक टीवी को, अटनल लाइफ को जो है बहुत बरकत दे तो इससे पहले कि मैं पादी से बान से बात करूँ तो हम जो है मुबशर अद्नान आप दुआ करें, दुआ में रहनमाई करें इस सीजन के लिए, सारी बरकतों के लिए हम शुक्र गुजारी करें आईए अऊनकों को बंकरें, हम खुदा के खादम के साथ मिलके धुआ करें खुदावन जिंदा अअसमानी बाप, खुदावन तेरी शुक्र गुजारी करते हैं pentru जो जिन्दों का खुदा है और खुदावन हम तेरी शुक्र गुजारी करते हैं सदियों से इनसान जो नाउमिदी की हालत में और खुदावन तुझे देखने के लिए तरस था तो उन्हे अपने बेटे के सबब से जाहर किया था कि लोग तुझे पूरे तोर पर पहचान सके हम तरी शुकर गजारी करते हैं खुदावन और खास तोर पर खुदावन इस खुदावन हम इस उमीद पर जीते हैं कि तू हमारे साथ रहता है खुदावन क्योंकि तू इमान वेल है खुदावन हम तेरी शुकर गजारी करते हैं खुदावन तमाम खादमीन के लिए खिद्मतों के लिए खुदावन हम तेरी शुकर गजारी करते हैं और खुदावन और सारी बजगी और सारा ज़्लादेरी यथ सुनाम को दो आ हैं खुदाववंदर हम सबके साथ हो ये सिल मेसी के नाम से मांगते हैं आमिए प्रैस हालेलोया तो हम सब से शुरू करेंगे कि मैसे क्रिस्मिस के डेज हैं कैसी खिदम जा एंग ए क्या-क्या त्यारियां कह रहे इनका शुक्रिया दा करता हूँ जो क्रिस्मिस ग्रीटिंग्स आपने दी मुझे आपकी बातों का बड़ा अच्छा लगा मज़ा है कि क्रिस्मिस एक ऐसा सीजन है जिसमें एक बहुत कमजोर मसीही जो है वो भी अपनी पूरी एफट्स लगाकर क्रिस्मिस की तियारियां करता है और जिस परसनेलिटी की इलाही जात की हम ये इद मना रहे होते हैं वो एक दिन में समा ही नहीं सकता इसी वज़ा से कल हमने एड़ूंट संडे मनाया फर्स्ट एड़ूंट संडे जो यसुमसी की आमद की निशानी है जो सदियों पहले यसुमसी के लिए बहुत सरे अंबिया ने पेशगोई की और फिर हैकल में दाखिल होकर अनॉंसमेंट की कि बादशाओं का बादशा जो है वो जन्म लेता है मुकदस यूसफ जो मुकदसा मरियन के मंगेतर है वो दाओद की नसल से है मतलब बादशा है लेकिन इस वक्त वो बढ़ाई की सुरत में हमें नजर आते है और उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं के मुकदसा मरियम के हाँ जो मुझजाना कुछ से यहां पर लिखा है कुदरत से रुह कुदस की कुदरत से तो यह मुझजा है खुदा का के खुदा जनम लेता है इंसान के रूप में तो इसकी हम त्यारी करते हैं यह सुमसी के जनम की त्यारी करते हैं और मैं खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ शुकर गुजारी से मेरा दिल भरा हुआ है कि हम उसकी प्रेस्टिश करते हैं, उसका जनम दिन मनाते हैं, जो आज पूरी दुनिया में लोग उसके लिए सेलिबरेशन के लिए तियारियां कर रहे हैं। कि हम बड़ी खुशथियों के साथ और बड़ी सेलिबरेशन करते हैं, अपने जो है चर्चिस में तयारियां कर रहे होते हैं, बोहसी चीजें हम बच्पन में थे तो स्कूलों में तयारियां होती थी, सारे प्रोग्राम्स करते थे, तो हर कोई यस्वमसी की पड़ाईश की त कि इस नए सीजन में और इस तरह से खुदा की आमद के लिए क्या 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 त्यादिया कर रहे हैं प्रेजद लाज शुक्रिया सिस्टर और मैं शुक्र गजार हूं खुदावन यसुलमसी का कि जिसने में यह मौका दिया है ताकि साल भी हम खुदावन की खुशियां जोश खुदावन के लिए मैं खुदावन का शुक्र गजार हूं और मेरी दुआ है कि खुदावन पूरी दुनिया के अंदर जहां तक अभी तक कलाम नहीं पहुंचा जैसे पास्टर साब की रोया है कि घर घर में अंजीत सुनाएंगे तो मेरी दुआ है कि घर घर में बलके क्रिस्मिस के जो खुशिया है सेलिबरेट करें क्रिस्मिस का मतलब यस्मसी की पदाश जो है ये एक अजीब तरीका से हुई है हाला के हम कहते है कि वो बादशाहों का बादशाह बादशाह की पदाश तो किसी महल में होनी चाहिए थी किसी आला मुकाम पे होनी चाहिए थी लेकिन हमारा बादसर जो पैदा हुआ है वो एक चरनी में उसने जनम लिया अपने आपको उसने ऐसी जगा अख्तियार की और हिस्ट्री में अगर हम देखते हैं तो जहां युस्वमसी की पदायश हुई थी युस्वमसी की जो पदायश है हम मनाते हैं बलके पूरी दुनिया के अंदर हम इस बर्डे को मनाते हैं युस्वमसी की बर्डे बर्डे उसकी मनाई जाती है जो जिन्दा हो तो हमारा यसू जो है वो जन्दा है और ताहईात वो जन्दा रहेगा और उसकी बर्डे जो हैं हम हमेशा मनाते रहेंगे और क्रिस्मिस का पैगाम यही है कि अपने आपको तियار करना है रुहानी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी हम यसु की खुश्यां जो मनाते हैं अगर हम देखते हैं कोई गरीब है जिसके पास कुछ भी नहीं है तो हमें चाहिए कि उसकी हैल्प करनी उसकी मदद करनी ताके हम क्रिस्मिस मिल के कठा मना सकें तो एक दूसरी के काम आना है जिसके उसमसी ने हमें कहा है कि मैं नंगा था तुमने मुझे कपड़ा ना पहना आया भूखा था, खाना ना खिलाया प्यासा था, पानी ना पलाया तो अगर हम अच्छे कपड़े पहन के निकलें और हमारे नेबर जो है उनके पास कुछ नहीं है तो बजाए के हमें उनकी हेल्प करने की जरूरत है हमें उनको साथ ले के खुश्या मनाने की जरूरत है ताकि हम उनको भी साथ मिलाएं और यसमसी की बढ़डे जब यारे टुगेधर हम उसके कठा मनाएं सो मैं ये कहना चाहूँगा किRISMIS का पेखाम जो है वह यही है कि जैसे यशो मसी ने कहा है कि मैं इसली आया ताकि लोग जंदगी पाएं नजाथ पाएं और हुँशा की जंदगी ताकि है अपने जंदगी से खुदा के जलाल को जाहिर करना है ताकि यशो मसी की जो जिन्दगी थी वो कामल इंसान और कामल खुदा था हमें उसकी तरह बनना है क्योंकि खुदा हमें कहता है यसु नहीं हमें फरमाया है कि तुम मेरी मानद बनो तो हमें यसु की मानद बनना है यसु की मानद काम करने है यसु की तरह हमें अपने आपको प्रिपेट करना है ताके हम दूसरों की मदद करें एक दूसरे की हैल्प करें और यिस्मसी के नाम को जलाल दें ताके हमारी जिन्दगियों से खुदा का जलाल जाहर हो और यिस्मसी ही वह परसनیलिटी है वो ऐसी हस्ती है जिसकी बरड़े पूरी दुनिया मनाती है चाहे किसी भी कौम, किसी भी तबका से वो तल्लक रखता हो, वो सब के काट रहे होते हैं, ये ये सुमसी की महबत है, ये उसका प्यार है, और ये सुमसी के लोग जितने भी हैं, वो उनमें ये सुमसी की महबत है, और क्रिस्मिस का पेगाम, महबत है, सखावत है, एक दूसरे का साथ देना है एक दूसरे की मदद करना है ताकि जिस तरह यिस्व मसी ने हमारे लिए अपनी जान दी हमें भी चाहिए कि क्रिस्मिस के तहवार में जिनके पास नहीं है उनकी हेल्प करें जिनको अगर आपके पास कुछ देने को हैं तो आप उनकी मदद करें उनके साथ मिलके क्रिस्मिस की तहवार को मनाया जाए आपने बड़ी खुबस्वत बात दे कियें तो पास्ट साब आप क्या कहेंगे पास्टर आसिर साब आजकल सारे चर्चिस में त्यारियां हो रही है यकिना आप भी अपने चर्चिस में त्यारियां कर रहे है क्या कहना चाहेंगे कैसी त्यारियां जा रही है आपकी सिस्टर सबसे पहले मैं खुदाओं यसमसी का शुक्र अदा करता हूं कि वो हमें अपने जलाल का और उसकी पदाइश के हावाले से हम गुफ्तबू कर सके और खुदाओं के नाम को जलाल दे सके हैं सिस्टर मैं खुदाओं का शुक्र दा करता हूं कि विजस्ता पांच साड़े पांच साल से मैं खिदमत कर रहा हूं तो ठोकर न्यास बग शापूर कांजरा में मेरी साथ जिस तरह हम एक उमीद के साथ किरिसमस की त्यारिया रहा है। और पूरी दुनिया के अंदर त्यारी हो लिए इसे तरह हम भी इसमें खूब तरीके के सासर गर्म हैं ताके हम मसी की खुशियों को और उसके बड़त दे के दिन को बेहतर और मौस्ट तरीके के सासर अलिपरेट कर सके हैं क्योंकि हमारा नज़ाद हिंदा इस दुनिया के अंदर एक इनसानी बदन की सूर्थ में आ रहा है इसलिए हम बड़े खुश हैं पुरे इतमाद हैं और खुदा उनके फजल से कलिसे तोर पर भी हम बहुत दुबालाती के से मना रहे हैं पंदरह तरीक को हम इसमेहने को बहु पाकिस्तान है तो मेरा तल्लक ठोकर न्याजबर्ग शापूर कांजरा से है वैसे बेसिक मेरा तल्लक जिला सहीवाल से 1749L मेरे विलिज का नाम है लेकिन गजस्ता 15 साल से मैं लहूर में मौकीम हूं और खुदाउंद की खिदमत सारे इनजाम दे रहा हूं एज़े चर्च चार्ज हूं मैं अपने चर्च का और खुदाउंद का फजल है कि खुदा बड़े कस्त के साथ इस्तमाल कर रहा है मैं खुदाउंद का शुक्र दा करता हूं कि खुदा ने मुझे यूथ बड़े अच्छी दी हुए है जिसमें तकरीबन तीस बाई हैं और दस बारा बेने हैं तो हम हर साल क्रिस्मिस के इवन पर पैसे कठे करते हैं पैसे कठे करके फिर हम तकरीबन सो डेड़ सो फैमली में अपनी सब स्पोर्ट पर हम उनको कपड़े ले कर देते हैं हम उनके राशन का खाने का हर चीज का बंदोबस्त करते हैं और पिछली दफ़ा हमारी टीम के बहुत सारे लोगों ने ने ट्रेस्ष नहीं लिए थे, हमने अपने सारे पैसें को न चीजों में निवेस्ट किया तो अबी भी भी जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं, यह में वह वहाँ अपने जलाल के लिए तो उसके जनम की त्यारियों में आप सब को त्मां सुनने वालों को दर्खास करूँगा, कि अपने दिल खोल कर ख़दा कि एकलाम के लिए उसके जलाली कामों के लिए, और बिलखिसूस अन लोगों को क्रिसमस की खुशियों में शमूल करें, जिनके पास खाने के लिए नहीं है जिनके पास पहने के लिए कुछ नहीं है मैं चाहता हूं कि हम सम्मिल कर अगर बलाई करना चाहें तो कुलाम में मकदस के लिए लिए का पह जो बलाई करना जानता है नहीं करता वो गुना करता है तो हमारी मिनिस्ट्री की अरोया भी यही थी, विनिंग सोल्स यह इस रूहों को जीतना, तो हम खुदा की फजल से रूहों को जीत रहे हैं और खुदा के जलाल के लिए काम करें, और इस क्रिस्मिस पर भी हम एक काफी बड़ा इस चीज़ पर प्रोग्राम कर रहे हैं, ताकि हम दूसरों की स्पोर्ट कर सकें, और उनको क्रिस्मिस में शामल कर सकें, जिनके पास कोई चीज़ नहीं है, ताकि खुदावन का नाम कसत के साथ इज़त और जलाल पहें, तो आप क्या करें क्रिस्मिस के मौका पे, कैसे सलिबरेट करते हैं, क्या प्लैन होते हैं चिर्चि का और इसके साथ पाद्री अजीम डेविड साब का, क्योंकि मैं मुस्किल तोर पर सैंट आसफ़र चर्च का मेंबर हूं और पाद्री साथ मिलकर ही इनके जेर साया खिदमत भी कर रहा हूं, जैसे के पाद्री साथ हमने पहले बताया कि हमने एडवेंट संडे जो है, उसकी सैलिबरेशन भी बड़े अच्छे तरीके से की और हमने चर्च में यसमसी की जो पदायश की खुशी है, उसको बड़े मौसर तरीके से मुनाने की कोशिश की ताकि बहुत सारे लोगों को अपने साथ इस खुशी में शामल करें, जैसा कि हम जानते हैं कि जब आदम ने जिसको उसने अपनी नाफरमानी के सबब से खो दिया, और उसका चरफ एक ही रास्ता था जिसकी बाबत नभीयों ने पेशन गोई की और यह उसकी खुशी है, यह उसकी पदाइश है, जिसकी बाबत लिखा कि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा, ता उनको यह खुशखबरी मनाए कि नजात देहिंदा जो है वो आ चुका है, नजात खुशबरा ने हमारे लिए भेज दी है ताकि जो कोई उस पर इमान लाए हलाक नहों और हमेशा की जिन्दगी पाए, और यही खुशखबरी की मनादी हम अपने चर्च सेंड आसफर्ट से इसको मैसिज को प्रीच किया, लोगों को बताया और बहुत सारे लोगों को इस खुशी में श्रीक भी किया ताकि हम इस हकी की खुशी को सब मिल कर मना सकें और बहुत सारे लोगों को यह पेगाम दे सकें कि नजात जो है यह समसी के वसीला से है और इत्मनान जो है यह समसी के वसीला से और इस तरह से हमने इस सेजन को हमने सिलिबरेट किया तो आज बड़ी खुबसुरत वर्स हमारे पास है तो हम आप्वार शीयर भी करेंगे और मेसेट भी जो है खुदा के खादम भी जो है सुनाइए बाप पड़ने में रहनमाई करें अन्जीली बियान, उसका पहला बाप और उसकी आठारवी आए से लेकर पचीस्वी आएते तक हम खुदा के कलाम मकदस को तलावत करेंगे अब ये सुमसी के पदाईश इस तरह हुई कि जब उसकी मा मरियम की मंगनी यूसफ के साथ हो गई तो उनके अकटे होने से पहले वो औरुलकुदस की कुद्रस से हामला पाएगी पस उसके शोहर यूसफ ने जो रास्तबास था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदाओंद के फृष्टा ने उसे खाब में दखाई दे कर कहा आई यूसफ इबन दौद आपनी बीवी मरियम को आपने हां ले आने से ना डर क्योंके जो उसके पेट में है वो रुलकुदस की कुद्रस से है उसके बेटा होगा और तो उसका नाम यसु रखना को कि वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नचा देगा ये सब इसलिए हुआ कि जो खुदाओंद ने नभी की माफ़त कहा था वो पूरा हो कि देखो एक कौवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुल रखेंगे जिसका तर्चमा है खुदा हमारे साथ पस यूसफ ने नेंज से जाकर वैसा ही किया जैसे खुदाओंद के फरिश्टा ने उसे हुकम दिया था और अपनी बीवी मर्यम अपनी बीवी को अपने हां ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ और उसका नाम ये सुरका पाक लाम का पड़ा सुना और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत का और इत्मनान का बाइस हो प्रेज भालेलिया बड़ी खुब्सुरत जो है वर्स है और आपको पता है कि बहुत से चर्चिस में ये प्रोग्राम करते हैं बच्चे संडे स्कूल में ये प्रोग्राम करते हैं और पूरा टैबलो होता है बड़ा खुब्सुरत होता है ये प्रोग्राम जो करते हैं तो पासाब मुझे बड़ी खुबत ये बात लगती है कि रूल कुदूस की पुदूस से पैदा हुआ और फिर हम देखते हैं कि एक प्लान था कि रूल कुदूस की पुदूस से बेटा पैदा हुआ और उसने कहा कि उसका नाम Marriage रखेंगे और लोगों के गुनाहों के लिए कि शुरु से आप देखते हैं कि हम प्राने अे देखते हैं कि गुनाह जो है फिर इंसान गुनाह करता रहा फिर दू चला गया फिर गुना करते है पर वो कहता है नजात का जो तुफा है नजात का जो है वो खुदा की तरफ से उसका प्लैन था और खुदा जब जब खुदा ने अपने बेटे को भेज़ा उसने का कि गुनाओं को माफ करने के लिए तो देखें कि कितनी बात बड़ी है हमारे लिए तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे क्या मैसे देना चाहते हैं आप सिस्टर जब हम ग्रीक लैंग्विज के मतर्म में इसको देखते हैं तो यह जो लव्ज कुदरत है दरसल इसका मतलब है मौजज़ा कुछ लोग बेटा होने पर भी एतराज करते हैं सबसे पहले मैं यह बताना चाहता हूँ कि हम यसु मसी को बेटा जिस्मानी सेंस में नहीं लेते हैं यसु मसी रुहानी तोर पर यानी रुख लकुद्स के जरीए जह हैं वो मुकदसा मर्यम के बातन से जो कवारी थी जनम लेते हैं एक बात दूसरी बात हमें इस चीज को अंडर्स्टेंड करना चाहिए कि खुदा जो है वो जो कहता है वो होता है उसमें इनसान की अकल और साइस का कोई कांसेप्ट नहीं है खुदा जो है वो कहता है कुन हो जा वो हो जाता है रुक जा वो रुक जाता है अन्डी रुक जाती है तुफाल रुक जाते है और खुदा ने ये इनसान को एक हलीमी स जैसे अबी जिख्कर हो रहा था कि इन्सान गुना के बाइस जो है वो दूर है तो खुदा जो है वो यसुमसी की सुरत में आदम भनकर हमारे गुनाहों को मुःफ करके भुबसूरत ये बत है यसुमसी ही वो दात है जिसमें गुना नहीं है खुबसूरत बात ये है कि वो फर्माता है कौन है जो मुझ में गुना साबत कर सकते है फिर खुबसूरत बात ये है कि वो वही इक्तियार रखता है जा तेरे गुना मुआफ़ होए ये मौजजात में हमें नजर आता है बाइबल में ये नजर आता है और फिर नजात का जाता है ये भी येसू और खुबसूरत बात है कि दुनिया मानती है दुनिया तसलीम करती है कि येसू मसी बिन बाप के जनम लेते हैं ये चोटी बात नहीं है ये मामूली बात नहीं है और फिर उस मुकदसा के बारे में जो सारी जहान की ओरतों से बलकर मैं यह समझता हूँ मर्दों से भी यसमसी को निकाल कर अफजल रत्वा पाती है और उसके जनम से यसमसी पैदा होते हैं जो फरमाते हैं जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा मैं और बाप एक है जो खुदा के पास इक्तियार है वही यसमसी के पास इक्तियार है आज किसी ने कभी यह नहीं कहा आंदी को रुक जाए वो रुक जाता है आज किसी ने कहीं नहीं कहा कि ऐ लाजर बाहर निकला चार दिन का मुर्दा लाज़ बाफ जिए वो जिना झालता हूँआ है आज किसी ने यह कभी नहीं कहा वो शायद रोजे तो रख ले फाके तो कर ले लेकिन आज किसी ने पांच रोट्यों और दो मछ्लियों से पांच हजार को, साथ हजार को खाना निकलाया यह यही कुदरत जो है उसमें पिलहा है अटोमेटिकली वो खुदा है यह सुमसी खुदा रू है और रूह को जह हम मानते हैं कि खुदा रू है उसकी कोई शकल नहीं है खुदा रू है और रूह जो है वो मसी के जरीए जो है वो एक चश्मा बनकर काम करती है प्रेज हालेलुया बड़ी खुबस्रत बाते हैं आप आपसे और भी बात करेंगे और आज क्रिस्मस के मौका पटो ने कहा रूल कुदूस पूने चली में और आपको पढ़ता है ऑचे हैं जब अभो चुब्स वेकिड सी मौनात जाते हैं बहुत से लोग जो है उसको महसूस करते हैं रूलकुदूस आपकी जिन्दगी में काम करता है क्योंकि वो इसलिए आया कि हम बरकत पाएं नजात पाएं रूलकुदूस के तुफ़े को भी हासल कर सकें और आज जब के हम बात भी करेंगे और भी बाते करेंगे हम एक ब्रेक के बाते हैं और ब्रेक के बाद मिलते हैं गाद ब्लेस यू आल वेलकम बैक विनिंग सुल प्रोग्राम में तो आईए हम एक गी सुनते हैं और आप जो है गी सुने और बरकत पाएं गाद ब्लिस यू आल हूजण खीन ही बात भी करेंगे आओ मिच्रो गिज्यसु देगा ये उन मन के पीसम अपना प्रिसो जे नल लाए आओ मिच्रो गिज्यसु देगा ये आओ मिच्रो गिज्यसु देगा ये ओजे कमचे ओजी कुद्रत सारे जगन बखाये ओजे कमचे ओजी कुद्रत सारे जगन बखाये ओजी पक्त करणवाले जग्ट बखाये हत नत नत योजे नादियां कुजियां जिमाना ये आओ जज्यसु देगा ये आओ जगनों आओ मिच्रो गिज्यसु देगा ये जगन आदा जना शरमा ये होँ है जगन बखती गाता जना शरमा ये पापा कून तौबा करके मुप्त उसकों पाये हो पापा कून सौबा करके मुत्यूस कूपा ये आओ सक्के दिल नल्म तरो आओ सक्के दिल नल्म तरो गिस घुशी देगा ये आओ सद्नों आओ मतरो गिस यद्यू देगा ये आओ सद्नों आओ मतरो गिस घुशी देगा ये आओ दे प्रेंज दीवे सारे जगच जगा ये आओ दे प्रेंज दीवे सारे जगच जगा ये जब ये नाम या सूदा ना दे हो दे हमद सुना ये आओ से मीचां साँ जाके गिर जे घर बना ये आओ सद्नों आओ मतरो गिस घुशी देगा ये तो जी वीवर आपने ये गीच सुना और आज आपको पता है कि हम बाते कर रहे हैं कि कितनी खुश्रत बात कर रहे हम ये ये इसमर्सी के हौ़ाले से कि के उसने एक प्लान था कि उसने अपने बेटिए को बहजा और वो बेटा जो है हमारी जिंदगी में है उसने का है वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा, नजात कोई भी नभी ने नहीं दी, किसी इंसान ने नहीं दी, किसी पास्टर ने नहीं दी, बलकि मेरे यिस्तु जिन्दा खुदा ने दी है, जो मेरा जिन्दा खुदावंद है, जलाली परा खुदावंद है, वो ही नजात देने की खुदरत तो हम पास्टाब से पूछेंगे, Beshold Patsdos आपके नजात कोई भी नहीत करा विंसे शुरूखा में ने इसकते। मैं नहीं नजात दे सकते। वो यसू fant tyra cinema ही है जो नजात देने की खज़रत रखता है। उसने के गुनाहों की नजाद के लिए तो आप क्या कहना चाहेंगे प्रॉजद अलाज पदैश के मुतलग से जैसे हमने खुदा के किलाम में से पड़ा हैं कि यस्व मसी की पदैश तो मैं थोड़ी सी रौस्टिनी पदैश की तरफ आपकी दिलाना चाहता हूँ बागे अदन से लेके जब खुदा ने आदम को बनाया पहली पदैश जो हुई है आदम जो पैदा हुआ है खुदा ने इंसान को मटी से पैदा किया नमर वन इनसान की पदैश का तरीका क्या है? पहला तरीका खुदा ने जो अख्तियार किया आदम को मटी से पैदा किया दूसरा तरीका जो था खुदा ने उसी आदम की पसली से हवा को पैदा किया खुदा जो है वो क्रेटिव है, कादर मुतलिक है, बनाने वाला है दूसरा तरीका जो अख्तियार खुदा ने किया था वो आदम से हवा को पैदा किया और उसकी पसली में से उसको निकाला ये दूसरी पदैश है जब हम तीसरी पदैश को देखते हैं तो वहां इनसानी मलाप से है में और बीवी के मलाप से है लेकिन चौती जो पदाइश है यसु अलमसी की वो एक आजीव तरीका से है जैसे हमने पड़ा है मत्ती के अंजील और उसके पहले बाद की अठारवी आथ में अब यसु मसी की पदाइश इस तरह से हुई अब यसु मसी की पदाइश जो है ये किस तरह से हुई है नभीयों ने पेगंबरों ने पेशन गोईयां की और इन सारी पेशन गोईयों के बाद जब हम पढ़ते हैं एक लफ्स अब एक सवालिया फिक्रा है कि अब येसु मसी की पदैश जो है वो इस तरह से हुई ये चौती पदैश जो है ये एक अजीब तरह से हुई है रूर को इसकी कुद्रस से पाकरू की कुद्रस से मैं अकसर कहता हूँ अगर शेयर का बच्चा पैदा ओता हो तो उसको शेयर ही कहते है तो जो रूर को इससे पैदा हुआ खुदा का बेटा है जब हम खुदा के बेटे यसु अलमसी की पदैश पे गौर करते है मैं आपकी तौज़ दलाना चाहता हूँ कि वो मलूदे मुकदस खुदा का बेटा है और उसकी पदैश भी अजीब तरीका से हुए है उसके काम अजीब है उसके जितने भी काम है वो अजीब उसने की यह है पुरी दुनिया के अंदर उसकी पदैश रूल कुस के जरिया से हुई है और कलाम में लिखा है जैसे हमने खुदा के कलाम में से पड़ा है कि रूल कुस तुझ पर साया डालेगा तो जिसका अगर हमारे हम अपनी जैसे हमारे जिसमानी लाइफ है अगर मेरा साया मेरे बच्चों पर बीवी पर होता है तो मेरी ही जिनस से वो निकलेगा तो जब रूल कुस जो है वो खुदा का कलाम जो है जब साया रूल कुस डालता है तो फिर रूल कुस के जरिया से लिखा है रुलक उसके वसीला से खुदा पैदा हुआ जिसका ना कोई बाप है वो खुदी लिखा है क्रेटिव खुदा है कादरे मुतलिक है बनाने वाला वो ही है कादरे मुतलिक खुदा वो ही है लिखा है खुदा के कलाम में वो ही अलफा अमेगा अवल और आखर उसकी कुद्रत अजीब है उसका काम करने का तरीका जब वो कामल इनसान बना तो उसने लोगों को सिखाया बताया कामल वो कामल इनसान और कामल खुदा है और उसकी पदैश अजीब है फरिश्टों नबियों ने सलाम, मरीम को उसने सलाम किया फरिश्टा ने का सलाम है तुछ मरीम जिस पर फजल हुआ है तो ये फजल मरीम पर हुआ है बलके मैं कहता हूं ये फजल पूरी काईनाट के लिए हुआ है ये फजल उसका पुरी दुनिया के लिए हुआ है यूँकि जब तक मैं आपको एक मसाल देना चाहता हूँ मेरा ऐस ए प्रफेशनल जॉब जो है वो शेफ की भी है और अक्सर मैं आपको एक मसाल देना चाहता हूँ कि जब हम यॉरप के अंदर खाना खाते हैं तो यॉरप के अंदर एक कंसेप्ट है कि आपकी टेबल के उपर जब खाना लगता है तो जब खाना खा रहे होते हैं तो वहाँ आपके पास नैपकिन पड़े होते हैं और नेपकिन बड़े खुबसूरत से फोल्ड किये होते हैं अब जब गेस खाना खा रहा होता है अगर वो उटके अपनी टेबल से चला जाता है नेपकिन वैसे ही पड़े है तो वेटर वो टेबल कभी साफ नहीं करेगा क्योंकि वो नेपकिन वैसे ही पड़े हुए है अगर खा के मूँ साफ करके चला जाए फिर टेबल साफ करते है अधर वाइस वो टेबल रिमूव नहीं करते इसी तरह यसुमसी नासरी कलाम में लिखा है जब यसुमसी को दफनाया गया तो जो उसके कपड़े थे वो एक सैड पर लिप्टे पड़े थे वो फोल्ड होके खराब नहीं होगे थे उनके कंसेप्ट के मताबक ये है कि ये दुबारा फिर गैस्ट वापस आएगा अपनी टेबल पे खाना खाने के लिए वापस आएगा इसलिए उस टेबल को रिमूव नहीं करते इसी तरह मेरे यस्ट का जो कफन था वो एक सैड पर लिखा है लिप्टा हुआ है ये दुबारा फिर आएगा अब यस्ट मसी दुबारा चर्नी में तो पैदा नहीं होगा लेकिन आप वो एक जज्जमिंट के लिए आ रहा है अदालत के लिए आ रहा है तो हम क्रिस्मिस जो मना रहे हैं वो इसलिए मना रहे हैं कि आज के दिन यस्ट मसी ने दुनिया में जनम लिया मेरे और आप के लिए पूरी दुनिया के लिए पूरी काइनात के लिए जिस तरह उस रेस्टरॉंट का असूल है कि वो नैपकिन वैसे पड़े होते हैं इसी तरह मेरे यसु का कफन भी वैसे पड़ा है वो रिमूव करके साफ करके फेंका नहीं गया बलके वो उसी तरह पड़ा के वो दुबारा फिर वापस आएगा उसी तरह यसु मसी नासरी जो है अब वो चरनी में पैदा नहीं होगा बलके पूरी दुनिया के लिए जज्मिंट के लिए अदालत के लिए अपने लोगों को अजर देने के लिए वो दुबारा फिर वापस आएगा और हमारा इमान है कि यस्व मसी आज भी जिन्दा है और हमेशा जिन्दा रहेगा प्रेज मालेलुया खुदाओं आपको बरकत दे और खुदाओं आपके साथ हो पासाब आप क्या कहना चाहेंगे बड़ी खुदफरेथ बाते हैं पादी साब बी बताईई पादी साब ने भी बताईई पुदाओं उस श्रीयत को वागेदन में नाजल किया उस श्रीयत की पिमाली की इसको तोड़ा गया फिर खुदा ने अपनी श्रीयत को मुकदिस मुसा की मार्फत बेजा तरह तरह से नभी तरह तरह से रिसूल आते रहे लेकिन शरीयत पर अमल ना हो सका बनीन और निसान को गुनाहों से और तरह तरह की लांतों से कोई न चड़ा सका फिर खुदा ने अपनी शरीयत को अपने बेटे यसमसी पर भेजा उसके वस मकदसा मर्यम का बदन लेकर इस दुनिया में जाहर हुआ ताके बनीनों निसान को मकमल तरह पर गुमाहों से अजाद करे रहा करे मैं एक बात आज आजिक टीवी के वसीला से करना चाहता हूँ जब हम खिदमत के लिए निकलते हैं तो कुछ ऐसे लोग है जो मैं कहते हैं कि आप मकदसा मर्यम की इज़त नहीं करते तो मैं एकसर मेसेज में उनको कहता हूँ यहां से बताना चाहता हूँ कि बाइबल मकदस के अंदर लिखा है जिसके पास खुदा का फरिष्टा गया जिससे जुक कर फरिष्टों ने सलाम किया और जिसके बारे में बाइबल कहती है वसे लेकर हर जमाना के लोग तुझे को भर कहा और सबसे अफजल और मकदस बात यе है कि यह सुमसी ने उसके बातने अकदस से जनम लिया जिसकी बाबत कई सो साल जिसकी सो साल जिसाया नभी साथ सा साल पहले पेशन गयी करता है कि देखो ख़दावन आप तुम को एक निशान बक्षे गा और देखो एकमारी ह आमला होगी है पादरी साहब ने बड़ी खूबसूरत चार पदाशे बियान किया है लेकिन पांचवी एक पदाश है कि दुनिया में आज तक कभी किसी कवारी की पदाश नहीं हुई थी और ये सब कुछ रूल-कुद्स की कुद्रत के वसीला से हुआ जो पेशनगोई पेश एक निशान बक्षएगा वो जीब होगा मशीर होगा उसकी पदाश अजीब कुवारी से पदाश है दुनिया के अंदर जितने भी नभी आए जितने भी रिसूल आए सब के सब मा और बाप के रिलेशन से दुनिया में वजूद आए लेकिन ये सुमसी की बाबत ये कहा गय अजीब होगा मशीर होगा खुदा-ए-क-दर होगा और वो सुला और सलामती का क्या होगा शजजादा होगा मैं रात को एक जगा पे मेसेज सना रहा था तो मैं कह रहा था कि ये सुमसी पदाशे पहले भी बादशा था जब पाइदा हुआ तो फिर भी बादशा और जब पिशाक और उसकी रान के उपर लिखाए बादशाहों का बादशाह और शेहनशाहों का शेहनशा बनीन और निसान के लिए तमाम तर वो उमीदे खत्म हो चुकी थी दम तो उड़ चुकी थी क्योंकि बनीन और निसान के लिए कामल कफारा देने के लिए कोई इस तमाम श्रीयत पर तमाम अहकाम पर अमल करो ना हो सका फिर खुदा ने अपने बेटे को बेज़ जा इस दुनिया में ताकि वो बनीन निसान को मकमल तोर पर अजाद करे और क्रिस्मिस जो हम मनाते हैं और क्रिस्मिस की जो खुशियों को मनाते हैं सब से बढ़कर हमें अपने जहन में ये रखना चाहिए कि हमारा हकीकी नजाद हिंदा दुनिया में आया और वो खुदा का बेटा यिसमसी है जिसके वसिला से यहाना की इंजील तीन बाप सोला आयत में लिखा है क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी महबद की गोई हैं बाइबल मकदस में लिखे हैं कि वो ही अपने लोगों को उनके गनाहों से क्या देगा नजाद देगा जब साथ साथ साल को अर्सा पूरा होता है तो खुदा अपने मकर्ब फरिष्टा को बेजता है और मकदसा मरीम को कहता है देख तेरे जो पेटा पैदा होगा वो ही अपने लोगों को उनके गनाहों से क्या देगा नजाद देगा तो खुदाने नजाद के काम को तकमील करने के लिए अपने बेटे को बेजा ताकि वो बनीनों निसान को मकमल तोर पर हरता के गनाहों से लामतों से तरह तरह की किबाखतों से रहा करके एक कामल तोर पर खुदा के सामने पेश कर सके और ये सिर्फ और सिर्फ ये समसी को कबूल करने के वसीला से मुम्किन है प्रेज हालेलुया बड़ा कुछ अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात की बात करते हैं तो एक सवाल हमारे जहन में उठता है और निजात यसमसी के वसीला से क्यों जरूरी है वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात क्यूं देगा जिस तरह के बाइबल में लिखा है कि इसलिए कि सब ने गुना किया और सब खड़ा के जलाल से महरूम रहे इसलिए सब गुनागार थे और नजात की जरूरत थी इसी नजात को देने के लिए यस्सु मसी जो है वो इस दुनिया में आए और इसकी बाबत रूमिया के ख़त में एक बड़ा खूबसूरत हो वाला उसका छटा बाब और इसकी तईसमें आयद में लिखा है क्योंके गुना की मज़़ूरी मौत है मगर खुदा की बख्षिश हमारे यसु मसी में हमेशा की जिन्दगी है क्योंकि गुना की मजदूरी मौत है और सब ने गुना किया इसलिए उस मौत से बचने के लिए एक नजाद दहिंदा की जो खुदा ने यस्सुमसी के जरीए से इस दुनिया को महया की ता कि जो कई उस पर इमान लाए हलाक ना हो बलके हमेशा की जिनकी पाए और यही खुश बरकत दे और सबने बहुत अच्छा मैसेज दिया और इसी तरह से जो है आईजिक टीवी की जितने भी पार्टनर है मैं उनकी शुक्र गुजारी करती हैं 2019 का साल जो है आईजिक टीवी के लिए बहुत सी बरकतों का बहुत सी तरक्की का बाइस बना मेरी पूरी टीम के लि साथ रहा और उनको बहुत बहुत बरकत दी आप गुआयां भी सुनते रहे हैं और इसे जाजर से हमारे जितने भी पास्टर सेवान थैटनलाइफ में काम गृत्य करते हैं मैं उनकी भी बेहाश शुक्र गुजारी करती हूँ क्योंकि ये जो है महीना ही शुक्र गुजारी के लिए है ताके हम अपने मूँ से भी शुकर गुजारी करें अपने मूँ से भी उनका कहें कि थैंक यू वेरी मच आपने बहुत अच्छा काम किया और आप यकीन जब जैसे खुदा के खादम ने कहा कि किंग और हम किंग के बचे हैं मैं उसकी बेटी हूँ खुदा के करते हैं आप 2019 के साल में आपने जो भी काम किया उसकी शुकर गुजारी आप कहें कि खुदामन सारा ओनर इजजद हम तुझे देते हैं तालियों के साथ हम उसको जो है ओनर दे ताकि ये 2019 का साल जो है हमारे लिए बरकत और तरक्की का बाइस बना है और मैं सब लोग हम मिल के दौा भी करेंगे खुदा के खादम भी दौा करेंगे और मैं दौा करूंगी आपके लिए ताकि जो आपका 2019 में अगर कोई बिच्छड गया है या आप से जुदा हो गया है या आप से छील लिया गया है या आप घर बनाना चाहते थे फिनैंशली आपकी प्राब्लम क् धिक तरहें ये सुमसी को देखें कि उसने हमारे लिए बड़े बड़े काम किये हैं आज हम आपके त्या के लिए करते हैं के सब आखेंत्व हो जाए हम आपके लिए हम अच्य चीजों के लिए खुदाओं की तुनि हमें वक्त दिया हमें अच्य तुनि वक्षिशे दी टाके हम तरी हम्द सना कर सके हैं यह सुपरे खुदाओंद और खुदाओंद तीरी शुक्र गुजारी करते हैं यह तुनिए यह सभाले रखा 2019 में हमें बहुत सी बर्कते दिया ये सुपरे खुदाओंद जितने भी खादमीन आई ये सुपरे खुदाओंद आईजिक टीवी पे उनकी शुकर गुजारी करती प्रेयर फेस्टिबल्स के लिए शुकर गुजारी करती ये अपने पास ते सबान की शुकर गुजारी करती है खड़ाओं को यि तेरा हाथ बढ़ा रहा है यजवि परैं खुदाओं, हम सारा ओनर इज़त हम अपने यसमसी को देते हैं ये स्थाओं और इस ता से बहुत से लोग ये स्थाओं ये सौत परेशान रहे है अभी इसी वक्त आई खुदा देन है ये सुपन असका हज्बंड उससे जुदा हो गया है ये सुपन ऑसकी बीवी उससे जुदा हो गई है खुदा तु अपना हाथ बढ़ा के फिर से उनको बहाल कर दिया है खुदा जौब नहीं है अच्छी जौब प्रवाइड कर रहा है पाकरू तो चुना और इनके साथ होना कैंसर है यसु परे खुदावन और यसु के नाम से कैंसर को हुकम देते हैं कैंसर यसु के नाम से जाता रहे कानों की बिमारी है अभी इसी वक्त पस बेहती है यसु के नाम से सारी बिमारी को रिमूख कर आँखों में मौतिया है, काला मौतिया है, सफेद मौतिया है यसु के नाम से रिमूव कर दमागी प्राबलम है, यसु के नाम से अभी इसी वक्त यसु इनको तेरे हैंड़ वर्य करते हैं, मुह में आए खुदा खुदा प्राबलम है दांतों की ए खुदा खुदा बिमारी है, यसु के नामसे मुकमल शिफादे नाक में गदूदें है, मुकमल शिफादे अभी इसी वक्त तूप्रिशन कर ई, यसु पर इखुदाबन अभी इसी वक्त तू अपना हाथ Pॉड़ा मू का कैंसर है भाई को मू का कैंसर है किसी बच्चे को कैंसर है खुदा खुदा ब्लैड कैंसर है और भी बहुत सी बिमारिया है कैंसर के साथ यसु के नाम से मकमल शिफा दे शूगर है शूगर के फोड़े है यसु के नाम से मकमल शिफा दे शूगर की वज़ा से यसु पर आई खुदावन इनसुनिन लगती है आई खुदावन खुदावन अभी इसी वक्द मकम्ल शिफादे ताकि तेरा बेटा इस बिमारी से रहा कि तेरे नाम की गौाही दे क्योंकि खुदाओन तर्य किलाम में लिखा है मैं इसलिए आया ताके येस्वार नीजन आज जो लोग अंधेरे में एखुदा आये खुदा येस्वार के नाम से तू अपना हाथ बढ़ा और इनकी जिन्दीयों से efflar को नकाला आए खुदाओं खुदा जो यकीन करते हैं एमान रखते हैं जादू के उपर ये सुब वो तोबा करेंगे इस उपर आए खुदाओं नजात पाईए इस उपर आए खुदाओं अभी भी आए खुदाओं खुदा भेहन है आए खुदाओं खुदा अभी भी आए खुदाओ तूने पर अमल करती है है आए खुदा आए खुदा अभी इसे वक्त परेशानँ अपने भाई की वाई की वज़ा से अपने हजबंट की वज़ा से परेशान नश्या करते हैं यसु के नाम से इनकी जिन्दगियों से नश्य को नकाल खुदामन तू अपना हाथ बढ़ा जो कर्ज की लानत में है सूद की लानत में है यसु के नाम से मुकम्मल शिफा दे खुदामन तू अपना हाध बढ़ा और निकी जलाली काम कर Бेरोजगारी है खुदामन दोहजारनिस में खुदामन धाया खुदा वखुदा परिशानी रही है दुख रहा तकलीफ रही है, मसीवते रही है खुदामन सारी परिशानियों को खुशी में तबदील कर दे। खुदामन तू अपना हाथ भढ़ाना और जितनी भी कलिसिया खिद्मत गुजारी करती हैं सब को मैं यसू तेरे हैंड़ोवर करती। आईजिक टीवी के पार्टनर्स को मैं तेरे हैंड़ोवर करती। सब को यसू मैं तेरे हैंड़ोवर करती। आज आज हम घटे और तू बड़े। मुलके पाकिस्तान को मैं तेरे हैंड़ोवर करती। ताकि तेरा हाथ बढ़े, मुलक में आए खुदा उदा बेतरी हो, और विजीर आजम को मैं तेरे हैंड उवर करती, अदलिया को अधारों को तेरे हैंड उवर करती, इस तरह प्रेज़ेंट को मैं तेरे हैंड उवर करती, जज्जों को मैं तेरे हैंड उवर करती, जितने भी तारों को यसमेर तेरे हैंडवा कर देती ताके तेरा हाइड बड़े और तु हमारे साथ रहे Praise Hallelujah मेरा इमान है कि हम सबने मिलके दुआ किये है और आप अपनी गौाहियां शेयर करते हैं Thank you very much खुदा के खादमों को भी Thank you very much Thank you very much पास साब आपका भी Thank you very much आपका भी Thank you very much खुदावन आप सब को बहुत बहुत बरकत दे खुदावन आपको भी बहुत बहुत बरकत दे और Thank you very much आईजिक टीवी के जितने भी पार्टनर्स है Thank you very much ये समहीना जॉय का है खुशी का है और बरकतों का है खुदावन इस साल आपको आपका कुछ चूट गया है या आप नराज है या आपका जो है कोई बात है जो आप ये समसी को कहते है के मेरी नहीं सुनता खुदावन हर एक ही सुनता है आप उसे मांगें अपना दिल उसे दे और इसको पढ़ें और अपने दिल में रखें और ये सुआपके सासा चलेगा और इस सीजन में नए सीजन में खुदामद आपको बहुत बहुत बरकत दे और नए प्रोग्राम के साथ मिलेंगे गाड बलेस्ट यू आल पाकिस्तान जिन्दाबाद पाकिस्तान